आईए बात करते हैं next caller से सवागत है आपका Hello Hello नमस्कर कहां से बात कर रहे हैं जी में 36 गर साजय से बात कर रहा हूं क्या नम है आपका प्रते हैं सुरेज कुमार सहूर सवाल आपका हुए मेरे पेट में नहीं लैंगे देटिंग में मैं भांच जाधा खून जाता है कि इज क्या है कि इज क्या जो अफ रिगורה लिए और ऊ상र हिए खेंड़ी इसमें हर इसमें हमारी एक आत में जखम हो जाता है ऐसे आदमी को बहुत एतियास से खाना पीना चाहिए जो भी आसानी से हजम हो भू खाना चाहिए और देखिए एक बड़ा अच्छा नुस्का है इसके लिए अगर आप खुद बना सकें तो बहुत अच्छा है और वो यह है कि जो कत्था आता है कत्था सुकावा आता है जिसे पान पर पनवाली लगाता है कत्था इस सो ग्राम कत्था सो ग्राम लाजवन्ती यह दवाओं का नाम है सो ग्राम रसवन्ती और सो ग्राम गौन मौरिंगा इस 4 चीज़े 100 सो ग्राम लेके पाड़र बनाएं और फिर इसी गोलिय बन जाएंगी मटर के दाने के बराबर या चने के दाने के बराबर ऐसी गोलिय बना लें और हर खाने से पहले एक गोली खाया करें पानी से या दूस से और काफी वक्त लगेगा लेकिन आपको फाइदा कांसे बात कर लिए रही हैं उल्क अ जी प्रश्चना का मेरे बेटा है टेज़ का उसके चहरे पे बारलाल हो चाता है और कुझली भी होती है मैं दुवाई बहुत मंवाइं नेकिन उसको फ़रक नहीं पड़ता है छी जी जी अ है अई वसु देन के बेटे को यह को एक नमक आता है कलोंजी का नमक आता एक नमक का लोंजी कहते हैं आसान लेंग्विज में और उसे रसायन कलोंजी भी कहते हैं या एस्टेक कलोंजी इंगलिश में कहते हैं लिख लीजे आप नमक कलोंजी ये दो चुटकी सुबा दो चुटकी शाम पानी में मिलाकर उसको पिला दिया करें आपको बच्चे का ठीक होना मुमकिन है जी प्रेम दिक्षित जी है मेरे कंदे में सूजन आ रही है दर्द है काफी दिन से प्रेम जी दर्द होता है दर्द नहीं होता है तो सूजन क्यों कह रहे हैं आप नजर आती है सूजन ये मलत है हल्गी हल्गी सूजन आ रही है काफी दिन से चलने ही मांसा बढ़ता जा रहा है ये कंदे ग्रूपर ठीक अच्छा देखिए अपना बहुत ख्याल लगिए चर्वी की चीज़े छोड़ दीजे एनिमल फैट छोड़ दीजे जो भी एनिमल फैट में आता है घी, दूद, मक्षन और मीट ये खाते हैं तो छोड़ दीजे और एक सिर्का आता है जिसको कहते हैं अलोविरा का सिर्क तो देखिए आपकी परिशानी का एक छोटा सा उपचार ये छोटे सिन उसके जो आपको जल से जल अपनाने हैं दर्श को देखिए कोई भी raw material मिलने में दिक्कत होती है, परिशानी होती है या फिर आपको मार्केट में नहीं मिल पाते हैं तो उसके लिए आप लोग हकीम स आपकी कंपनी से भी मंगवा सकते हैं लेकिन ध्यान सिर्फ इतना रखना है कि डिमांड बहुत जादा होती है इसलिए आपके पास पहुंचने में थोड़ा सा इंतजार आपको करना पड़ता है लेकिन असली pure material ही आप लोगों तक दर्श को पहुंचाय जाता है देखिए नकल्ची उसे साबधान रहें क्योंकि बहुत जादा नकल raw material की की जा रही है तो असली नकली में पहचान जरूर कर लिजेगा और लगतार हम अपने कारेक्रम के माध्यम से आप तक ये भी पहुंचाते हैं कि कौन सा raw material कैसे दिखता है कैसा उसका स्वाध होता है तो हर एक बात का ख्याल रखके ही आपको raw material का इस्तमाल करना है और सही जगह से ही आपको लेना है क्योंकि सही जगह से लेंगे तो आपको जल से जल फायदा होगा बाकी दर्श को कोई भी क्वेरी करनी है आप लोगों को नी संकोच आप लोग हमारी help line number पे contact कीजिए आपको सारी बा है उठने की हमत नहीं होती है आप लोगों पर वो डिपेंड हो चुका है तो वो अपने पैरोपे खड़ा हो सकता है और जिन लोगों को operation के लिए उन सभी से तो कहना चाहूंगी कि operation की नौबत बिल्कुल मताने दीजिए एक बार आप लोग हमसे जुड़िए क्योंकि material को लेके तो हम खुद भी यह देख रही है कि बहुत जादा दर्शक जो हैं परेशान हो जाते हैं बोलते हैं कि हमें तो raw material मिलता ही नहीं है हम कैसे इसकी जाज करें लेकिन मिलेगा कहां से यह raw material मिलने में इतनी परेशानी क्यों होती है अधिके raw material जो लोग रखते हैं वो कच्ची दवावाले रखते हैं तो गली महलों में जो होते हैं वो बहुत छोटे दुकानदार होते हैं वो 150 रुपर वाली चीज तो रखते हैं लेकिन वो 2-4,000 रुपे किलो वाली चीज ने रखते हैं क्योंकि डिमांड नहीं होती है अ दबा खाने वाला कोई बुकानदार ये भी होता कि बेइमान होता है वो चाहता है कि जो चीज दजार रुपे किलो मिलती है वो 100 रुपे किलो वाली नकली ले लाके वो पैसे कमाए तो इस नियत समझना जरूरी है असली raw material लेने के लिए थोड़ा आपको परशानी हो सकती ह लेकिन अगर असली 100 ग्राम भी मिल गया तो आपको फाइदा मुम्किन है चलिए बात करते हैं एक और कॉलर से हमारे साथ जुड़े हैं बहुत देर से इंतजार कर रहे हैं ब्रंदावन से हैं बयंक जी हमारे साथ स्फागत हैं आपका पर अभी यह नंशकर जी नमौशकार हाद अवारी ममनी को किटनी प्रॉब्लम है तो उसके दिया से ननन टादा वाई कुछनी थी लिए कि इन इता हैं बारे सिस्द में इक बार हो रहा हैं इस पहले यह शे साल तरह नहीं हुई थी ते पिर 6 साल से अंगरी दवाईयां चल नहीं थी, तो पिर क्या किते हैं, उसके बाद पिर डालेसिस नहीं हुई, लेकिन अभी COVID हो गया था, उसके बाद दवाईयां शुरू ही, तो फिर जबारा डालेसिस कराना पड़ रहा है। अठीक है, आपकी ममी की हाला तैसी है कि ठीक भी हो सकती है अच्छी तरह से, तो देखिए, एक दवा आती है, एक दवा आती है, कैप्सूल P-Care, P-4 पटना, P-4 पटना, कैप्सूल P-Care, ये किड्नी वालों के लिए, ये किड्नी वालों के लिए अमरत है, सुबा शाम, खाने से पहले भी दे सकते हैं, बाद में भी दे सकते हैं, और जब डालेसिस की पुरानी रिपोर्ट अपने पास रखें, और नई रिपोर्ट भी कराएं, जब ये शुरू हो जाए, आपको अच्छा लगएगा कि उनकी क्रेटनाइन एकदम नीचे आने लगी, और कुछ दिनों में ही वो इसे निजाद भी पा सकते हैं, लेकिन इनकी किड्नी की गंदगी पर हमेशा नज़र लगने पड़ेगी, यानि क्रेटनाइन पर, और बहुत ऐसी खायर लगी है अपनी मम्मी का, आपकी मम्मी का ठीक होन मम्मी की बिहार से हैं, श्याम नरायन हमारे साथ, स्वागत है आपका, अज़्या है कि कमर दर्द है, बहुत जादे, कब से दर्द है ये? कमर दर्द के, मैं दो चीज़े मैं बताता हूँ अक्सर, एक तो ये के, अगर गौन सियाह मिल जाए, असली, असली बड़ी मुश्किल से मिलता है, तो अदा अदा गिराम, सुबा शाम खाने के बाद, पानी से जूस से या बगए चर्वी के दूस से खाना चाहिए, दो बा और सो ग्राम मिल गया तो आपको फाइदा मुमकिन है, और नहीं मिले असली लेना है, नहीं मिले तो आप कैसुल टी केर, टी फोर टाइगर, कैसुल टी केर, सुबा शाम खाने से भी आपको फाइदा मुमकिन है, चलिए तो फाइदा उठाईएगा, नुस के अपना लिजे करना है आगर अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं इटेल में बात करना चाहते हैं तो आप nature one per कानट कर सकते हैं अईए बात करें नेक्सτα कॉ और से जी नमसकार सपागत हैं आपका हालो क्या नामें कहां से बात कर रही हैं मेरा नाम सुनीता जी, सवाल आपका मेरा सुनीता बताईए आप नाराद की मैं क्या जी मुझे न बाधरूम में कफी बंदी आती है, बाधरूम ऐसे चिकनन चिकन आता है मेरा, और मेरा पेट भी खराब रहता है, क्या उमर है आपकी? 45 अच्छा कप से है ये? ये एक साल हो गया, पेट भी खराब हो जाता है बीच बीच में ठीक है, अच्छा देखिए मेथी ले लिजे 500 ग्राम मेथी और इसका पाउडर बना लिजे और वो आता है नमक कलाउंजी, कलाउंजी का नमक आता है एक जो देखने में नमक जैसा होग होता है, लेकिन साध में नमक जैसा नहीं होता है, ये सो ग्राम इसमें मिलाई है, पाउडर बना लिजे और आदा चम्मस शुबाँ, आदा चम्मस शाम से शुरू करें, खाने से पहले, पानी के साथ लिया करें, तो देखिए, फाइदा तो आपको ऐसा लएगा, कि दो चा कलोंजी भी करते हैं, ये इसमें सो ग्राम मिलाकर पाउडर बना है, अपने हाँ से और आदा आदा चम्मस खाना शुरू करें, जरूरत पढ़ने पर एक एक चम्मस भी ले सकते हैं, लेकिन पहले आदा आदा चम्मस ही, छोटा चाय का चम्मस इस्तमाल करना बहतर है, असाम से अगले कॉलर हैं, कमल जी हमारे साथ, स्वागत है आपका, हालो, हेलो, जी कमल जी, मेरा तिन साल पहले appendix operation हो गया था, ठीक है, पिर मेरा liver का pain रहता है, पेन रहता है, लिवर में, ठीक है, उमर कितनी है, कमल जी आपकी? 40 40 अच्छा देखिए, जब हम, जब भी कोई operation कराते हैं, तो हमारे liver जरूर इंप्रेस होता है, क्योंकि operation के बाद, चाया appendix का हो या कोई भी, हमें जो antibiotic दवाएं खानी पड़ती हैं, उसके नुक्सानात को रोकने की हम कोई दवा निखाते हैं। तो मैं अक्सर लोगों से कहता हूँ के एक दवा के बारे में, अलांकि मैं घरे इन उसके बताता हूँ, लेकिन मैं हर उस आदमी से, जिसको बहुत दिन तक अंग्रेजी दवा खानी हैं, या जिंदगी बर खानी हैं, या आप्रेशन हुआ हैं, या कोई भी ऐसा परिशानी हैं, तो कैपसूल पी केर सुबा शाम खाएं, ताकि हमारा लीवर अच्छा हो सके, आप भी ले सकते हैं, और हर वो आदमी जिसके दवा बन गई है जिंदगी, जिंदगी बगएर दवा के नहीं चलती, उसे एक या दो बार कैपसूल पी केर जरूर खाना चाहिए, ताकि व का, हालो, हालो, अजी, बोलिये, सवाल करिये, जी आप बोलें क्या, बताईए, बताईए, हम सुन रहा हूं, बताईए क्या सवाल है, सुलिमान बात कर रहा है, जी आप नहीं रहता है, आप नहीं नहीं पाया कि गोली बेजी हो जीदी, इस सब और पैरों में दाद है, वो जादि में तो जीए, कर दाद है, परसंट कम होगा, तो जीए, कि चलो यह वो तो हो जाएगा, जीए, हाँ देखिए, महतरम आप दर्थ की गोली खा रहा है, त दर्थ तो आपको फायदा शुरू हो गया, अब पेट की गोली खाएंगे तो पेट कभी आपको फायदा होगा, आप दवा खा रहे हैं दर्थ की और शिकायत कर रहे हैं पेट की, तो पेट के लिए आप पी केर ले सकते हैं, कैपसूल पी केर, सुबा शाम या सुबा को चल रही है दर्श को देखे नुस्खे आपको अपनाने होंगे यह नहीं कि आप लोग यहाँ पर कॉल करते हैं और सुनकर संतोष कर लेते हैं सुनकर संतोष करेंगे तो यह बात आप साथ भी आप लोगों को बोलते हैं दर्शकों के आप लोग 15 दिन बाद अगर आपको लगता है कि कोई ट्रीट्मेंट असरदार नहीं है तो जल से जल आप यूनानी से जूड़िये घरेलोन उसके अपना ये फिर देखेगा कितना आप लोगों को लाभ मिलता है